जिसकी जितनी संख्या भारी, उसकी उतनी हिस्सेदारी। ये नारा दिया था बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कांशीराम ने। उन्होंने ये नारा जाति के आधार पर प्रतिनिधित्व देने की मांग को लेकर दिया था। अब कांग्रेस ने भी इसी मांग के साथ एक नारा दिया है, जितनी आबादी उतना हक। नमस्कार, मैं हूं जयेश और आप देख रहे हैं the pamphlet. Karnataka में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए Rahul Gandhi ने जाति जनगणना के मुद्दे को हवा दी। उन्होंने मांग की कि कांग्रेस सरकार द्वारा वर्ष 2011 में करवाई गई जातीय जनगणना के आंकड़ों को केंद्र सरकार सार्वजनिक करे और आरक्षण पर 50 प्रतिशत अपर लिमिट को हटाया जाए। तो कुल मिलाकर इसके जरिए ओबीसी आरक्षण की मांग की जा रही है। देश में जाति जनगणना को लेकर दूसरे नेता जो सबसे अधिक सक्रिय हैं वे हैं बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar. nitish kumar की सक्रियता का हाल यह है कि उनकी सरकार बिहार में प्रथम चरण की जातिगत जनगणना कर भी चुकी है। तो फिर क्या है जातिगत जनगणना का पूरा गणित और भारत में इसके बीज कहाँ से बोए गए? इन सवालों के जवाब के लिए इतिहास की ओर चलते हैं। ब्रिटिश शासनकाल में प्रभावशाली जातियों के एकाधिकार को देखते हुए पिछड़ी और दलित कहे जाने वाली जातियों ने भी व्यापार और सेना में नौकरियों के लिए विशेष आरक्षण की मांग की। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान सेना में ऊंची जातियों की भरमार थी। विद्रोह में बचने के बाद अंग्रेजों ने अठारह सौ इक्यासी में जाति जनगणना आरंभ की। उद्देश्य था जातियों के प्रभुत्व को समाप्त करना। इसे भारतीय समाज को बांटने, उसमें अपने लिए नए मित्र ढूंढने की ब्रिटिश साजिश के रूप में देखा गया और अंग्रेजों द्वारा जाति का कार्ड खेलने के प्रभाव भी सामने आने लगे। जातीय जनगणना ने एक हायरार्की में जातियों को व्यवस्थित करना शुरू कर दिया, जिसने भारतीय समाज में यह संदेश दिया कि जो जातियां इसमें ऊपर हैं उनका सामाजिक स्थान भी ऊंचा होगा। इस प्रकार जातियों के बीच जाति जनगणना की हायरार्की में ऊंचा स्थान प्राप्त करने की होड़ सी मच गई। इसका परिणाम यह हुआ कि स्थान की लड़ाई के लिए अनेक संगठनों की स्थापना हुई और इन संगठनों के द्वारा अपनी जातियों के आधार पर एक कथित स्टेटस पाने के लिए राजनीति भी शुरू हो गई। कहते हैं इतिहास स्वयं को दोहराता है। आज कांग्रेस सहित विपक्ष का एक धड़ा ब्रिटिश कालीन सोच के साथ इसी मोड़ पर खड़ा दिखाई देता है। हालांकि सच्चाई यह है कि कांग्रेस आज़ादी के पहले से यूपीए सरकार एक और दो के कार्यकाल तक जाति जनगणना की घोर विरोधी रही है। दरअसल जब 1931 में पहली और आखिरी बार जाति जनगणना हुई थी तो इसे कांग्रेस ने ब्रिटिश सरकार का समाज को तोड़ने का षड्यंत्र करार दिया था। द्वितीय विश्व युद्ध के कारण 1941 में जनगणना नहीं हो पाई, मगर जब भारत आज़ाद हुआ तो पहली जनगणना हुई, लेकिन इसमें जातियों की गिनती की मांग ठुकरा दी गई। स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जाति जनगणना की मांग को ठुकरा दिया था। वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में जाति जनगणना पर संसद में हुई पहली चर्चा में प्रधानमंत्री Jawaharlal nehru ने भी इसका विरोध किया। यहाँ तक कि वर्ष 1961 में उन्होंने राज्यों के मुख्यमंत्रियों को पत्र लिखकर जाति और धर्म के नाम पर आरक्षण पर ही सवाल खड़े किए थे। नेहरू के बाद इंदिरा और राजीव सरकार का भी यही स्टैंड बरकरार रहा। Indira Gandhi ने 80 के दशक में मंडल कमीशन की रिपोर्ट को ठंडे बस्ते में डाल दिया और बीपी मंडल की जातिगत जनगणना की मांग को भी खारिज कर दिया।
फिर आया वर्ष 2010। मनमोहन सरकार ने जातिगत जनगणना कराने का निर्णय लिया, मगर स्वयं इसके आंकड़े कभी जारी नहीं किए। आपको एक दिलचस्प बात बताते हैं। इस तत्कालीन सरकार में प्रणब मुखर्जी की अध्यक्षता में बना मंत्री समूह भी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाया था। यहाँ तक कि देश के गृह मंत्री पी चिदम्बरम सहित मीरा कुमार और अजय माकन ने इसे अव्यवहारिक बता दिया था। संसद में दिए गए अपने भाषण में चिदम्बरम ने कहा कि भारत सरकार की नीति वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से ही है कि जाति आधारित जनगणना नहीं की जाएगी। वे कहते हैं कि जो सदस्य कह रहे हैं कि कास्ट रियलिटी है, उन्हें यह भी समझना चाहिए कि कास्ट डिवाइडिंग फैक्टर भी है और क्या हम इस तरह से कास्टलेस सोसाइटी बना पाएंगे। चिदम्बरम ने इस प्रक्रिया की जटिलता को समझाते हुए कहा, सभी सदस्यों को जानकारी होनी चाहिए कि ओबीसी से जुड़ी केंद्र की सूची अलग है और राज्य की सूची अलग। कुछ राज्यों के पास ओबीसी और इसके अंतर्गत अन्य पिछड़े वर्ग की सूची है, वहीं कुछ राज्य ऐसे भी हैं जिनके पास ओबीसी की सूची ही नहीं है। अब प्रश्न यह है कि चिदम्बरम के मन में यह सवाल क्यों उठ रहे थे और वे किन जटिलताओं के आधार पर इसका विरोध कर रहे थे। इसका जवाब हम आपको देते हैं। दरअसल जातीय जनगणना में सबसे महत्वपूर्ण यह है कि मुख्य जनगणना के साथ जातीय पहलू जोड़ने से जनगणना की पूरी कवायद खतरे में पड़ सकती है। ऐसा हम नहीं कह रहे, बल्कि यह भारत के रजिस्ट्रार जनरल कार्यालय ने कहा है। यह टेक्निकल और लॉजिस्टिक के रूप में भी कठिन है, जो इसे अव्यवहारिक बनाती है। इन कठिनताओं को समझते हुए प्रश्न यही है कि यूपीए सरकार पर ऐसा कौन सा राजनीतिक दबाव था जिस कारण उन्होंने इसे मंजूरी दी और लगभग 5000 करोड़ रुपए भी इस पर खर्च कर दिए। अब इसका परिणाम क्या हुआ यह भी आपको बताते हैं। वर्ष 2011 में इस डेटा से 46 लाख जाति के नाम मिले थे, जिनका प्रॉपर कैटेगराइजेशन करना नामुमकिन था। वर्ष 1931 में हुई अंतिम जातीय जनगणना में सिर्फ चार हजार एक सौ सैंतालीस जातियों का रिकॉर्ड था। इस जनगणना में अशुद्धियों की भयावहता का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि महाराष्ट्र के लिए जुटाए गए आंकड़ों में जातियों की संख्या चार लाख अट्ठाईस हजार छह सौ सड़सठ थी, लेकिन आधिकारिक राज्य की पिछड़ी जातियों की सूची में केवल चार सौ चौरानवे हैं। कुल मिलाकर 2011 की जाति जनगणना में आंकड़ों में एक दशमलव एक आठ करोड़ से अधिक त्रुटियां थीं। ऐसी अनियमितताओं और विसंगतियों के कारण यह आंकड़े कांग्रेस सरकार ने स्वयं कभी सार्वजनिक नहीं किए, तो फिर भला मोदी सरकार क्यों करती। जब इसी तरह का सवाल कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun kharge से पूछा जाता है तो वे क्या कहते हैं, उन्हीं के शब्दों में सुन लेते हैं।
We did not, because of elections came that this.
आज Rahul Gandhi और Mallikarjun kharge कह रहे हैं कि जातीय जनगणना करवाइए, लेकिन क्या वे चिदम्बरम की तरह जातीय जनगणना की तकनीकी समस्याओं को समझते हैं? सबसे अधिक जिस बात का डर रहता है वह है लोग स्वयं को कैसे वर्गीकृत कर पाएंगे, क्योंकि हमारे देश में लोग अपनी पहचान के लिए परस्पर कुटुंब, गोत्र, जाति और उपजाति का प्रयोग करते हैं। इसके अलावा कई जातियों में लिखने के तौर पर और सुनने के तौर पर समानताएं हैं। ऐसे में इनको भिन्न-भिन्न कैसे कर पाएंगे? केंद्रीय सूची में लगभग 2500 जातियां हैं जो ओबीसी में आती हैं। वहीं राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में यह संख्या 3000 से भी ऊपर है, जिसमें उपजातियां भी शामिल हैं।
इन सभी बिंदुओं का आगे रखकर ही शायद मोदी सरकार ने जातीय जनगणना को लेकर अपना जवाब सुप्रीम कोर्ट में भी दाखिल किया था, जिसमें उन्होंने आंकड़ों की बड़ी त्रुटियों को सामने रखा था। अब आगामी लोकसभा चुनाव सामने है तो विपक्ष का पसंदीदा मुद्दा बन गया है जाति। विपक्ष का तर्क है कि जातिगत जनगणना सरकारों को बेहतर डेटा सेट के साथ जनसंख्या की मैपिंग करने में सक्षम बनाएगी, लेकिन स्वयं कांग्रेस सरकार इसमें सफल नहीं हुई थी। वर्ष 2015 में कर्नाटक की तत्कालीन कांग्रेस सरकार ने यह प्रयास किया था, लेकिन प्रमुख जातियों की कुल संख्या उम्मीद से कम होने पर रिजल्ट रिलीज नहीं किए। इस कवायद के लिए उन्होंने एक करोड़ रुपए खर्च किए थे। वहीं बिहार सरकार तो इस सर्वे पर 500 करोड़ रुपए खर्च कर रही है। सीएम नीतीश कुमार जाति जनगणना का झंडा थामे हुए हैं, लेकिन क्यों? राजनीतिक पंडितों का मानना है कि नीतीश कुमार की यह कार्रवाई आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए एक सोचा समझा कदम है। वर्ष 2006 में नीतीश कुमार ने पंचायत चुनाव में अति पिछड़ी जाति के लिए 20 प्रतिशत आरक्षण लागू करवाया था। फिर वर्ष 2009 में उन्होंने दलितों की 21 उपजातियों को मिलाकर एक अलग महादलित समूह बनाते हुए दलितों को भी विभाजित कर दिया था। लेकिन जाति समीकरण के जानकार माने जाने वाले नीतीश बाबू का राजनीतिक प्रभाव धीरे धीरे कम हो रहा है। पहले विधानसभा चुनाव और फिर पिछले साल हुए तीन सीट पर उपचुनाव परिणामों से पता चलता है कि अत्यंत पिछड़ी जाति, जिनमें कुर्मी और कुशवाहा भी हैं, इन जातियों से मिलकर बने उनके मूल वोट बैंक ने भी उनका साथ छोड़ना शुरू कर दिया है। इसीलिए वे बिहार में जातिगत जनगणना करवाकर ही मानेंगे। लेकिन केंद्र की मोदी सरकार ने इस पर अपना स्टैंड स्पष्ट कर दिया है कि वे जाति की राजनीति के सहारे आगे नहीं बढ़ेंगे। मोदी सरकार ने शायद यह मांग इसलिए भी खारिज की क्योंकि सैकड़ों वर्षों के बाद भारतीय उपमहाद्वीप की सभी जातियां राष्ट्रवाद की भावना में एकजुट हो रही हैं और जाति जनगणना की मांग इसी भावना को तोड़ने का प्रयास है। आप इस जाति जनगणना की राजनीति पर क्या मानते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए the pamphlet.